सिध्या आपको लिए चलते हापपूर जहां जेपी नड़ा इस वक्त सम्भोधित कर रहे हैं पास के ही नौईडा की बात करूँ जेवर की बात करूँ आज इत्र प्रदेश में पांच साल के अंदर पांच इंटरनाशनल एरपोर्ट होगे पांच इंटरनाशनल एरपोर्ट जेवर का एरपोर्ट बन रहा है दो हजार चौबीस तक फरस्ट फेज पूरा हो जाएगा लगवग 10,000 करोड रुपेज पर खर्च हो रहे हैं ये एशिया का सबसे बड़ा और दुनिया का पांच वे नंबर का एरपोर्ट बन रहा है ये भी हमको याद रखना मित्रों ये एरपोर्ट नहीं है ये विकास का माध्यम है ये ग्रोथ इंजन का माध्यम है उत्तर प्रदेश की खुशाली लाने का माध्यम है इसमें लगवग एक लाख लोगों को इंप्लाइमेंट मिलेगा एक लाख लोगों को रोजगार मिलेगा ये अभी हमको याद रखना चाहिए खुशिनगर का एरपोर्ट बन गया उसी तरीके से अयोध्या का इंटरनाशनल एरपोर्ट बन रहा है काशी का इंटरनाशनल एरपोर्ट बन गया लखनव इंटरनाशनल एरपोर्ट हो गया यानि छोटी सी अवधी में पांच एरपोर्ट इंटरनाशनल हो गये हैं यह भी हम को ज्याने एक्सप्रेस वे पूर्वांचल एक्सप्रेस वे जो लखनाउ से गाजीपुर बुंदेल खंड से इतावा बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे इतावा से चित्रकूट गोरकपुर लिंक एक्सप्रेस वे गोरकपुर से आजमगर और गंगा एक्सप्रेस वे जो 594 क किलो मीटर का है बनेगा छे लेन होगा 37,350 करोड रुपए इसमें खर्च होंगे और यह मेरट हापुर बुलंशेर उन्नाव से प्रयाग राज को जोड़ेगा यह यह एक्स्प्रेस वे बनेगा मैं बताना चाहता हूँ यह एक्सप्रेस वे नहीं है यह फोर लें नहीं है यह विकास की गंगा है यह विकास का माध्यम है इसको भी याद रखना चाहिए एक नए तरीके से उत्तर पुदेश है भरता हूँ अब बेनिवाल जी है यह हमारे राजिंदर जी है पहले यह दिल् बोलते हैं आप सुबह फोन कर दिए का मैं घंटे दोल में आ जाओंगा मैं कैसे आ जोगा एक्सप्रेस वे पकड़ूगा और आ जाओंगा अब यह एक्सप्रेस वे पकड़ते हैं और आ जाते हैं यह अंतर यह फरक इसको समझे यह विकास की बात जिसको हमको आगे याद तीन दिन पहले केंदर का बजट आया साथ लाख नौकरियों का अबब्लाइमेंट की जेनरेट होगा सिर्फ प्रोड़क्शन लिंक इंसेंटिव के माध्यम से साथ लाख प्रोड़क्शन के दृष्टी से होगा उसी तरीके से एक साल के अंदर एक साल के अंदर पच्छिस हजार किलो मीटर की सड़क बनेगी और बीस हजार करोड रुपे खर्च होगा उसी तरीके से उसी तरीके से हमारे हाँ दो लाख टू पॉइंट फाइव लाख करोड ये एक करोड तिरसट लाख किसानों के लिए इस यूनियन बजट में पैडी और वीट इसको खरीदने के लिए MSP देने के लिए इसकी वी व्यवस्ता की गई है हर घर जल पहुंचे इसके लिए साथ हजार करोड रुपे रखा गया है और असी लाख रुपे नए घर बनाने के लिए 48,000 करोड रुपे इसके लिए रखा गया है